हरतालिका तीज की आप सबको बहुत बहुत बधाई। माता पार्वती और भगवान शंकर की कृपा आप सब पर बनी रहे। नमः शिवाय दोस्तों, आज हम बात करेंगे हरतालिका तीज में आपको जो जो सामग्री लगती है उसके बारे में। तो हरतालिका तीज के दिन आप पहले ही सोलह श्रृंगार कर लें, मेहंदी पहले ही लगा लें, एक रात आप पहले ही मेहंदी लगा लें और पूरा सोलह श्रृंगार करके ही आप हरतालिका तीज का त्यौहार करें, क्योंकि यह व्रत सुहागनों का व्रत होता है, इसलिए आप यह पूजा में मेहंदी ज़रूर लगाएँ। तो पहले हम एक चौकी लगा लेंगे, उस पर एक लाल कपड़ा रख लेंगे। इसमें आपको जो चीज़ की ज़रूरत होगी वो सबसे पहले है भगवान भोले शंकर, माता पार्वती और गणपति महाराज की मिट्टी की मूर्ति। इसमें मिट्टी की मूर्ति बनाकर ही पूजा की जाती है। इसके लिए आपको मिट्टी की मूर्ति की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। अगर किसी कारण से आप मिट्टी की मूर्ति नहीं बना सकते हैं तब आप फ़ोटो लें, मिट्टी की मूर्ति बनाएं। इसमें कोई ज़्यादा आकृति या कलाकृति करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल सा भगवान शंकर भगवान का शिवलिंग बना लें और एक पिंडी के आकार का गणेश भगवान बना लें और माता की मूर्ति बना लें। माता को हमने कपड़े पहले से ही पहना दिए हैं, आप भी कपड़े पहले ही से पहना लें। अगर आप मिट्टी की मूर्ति नहीं बना सकते, कोई प्रॉब्लम है, तो आप सिर्फ परिवार की फ़ोटो ले लें, जिसमें माता पार्वती, गणपति महाराज और पूरा का पूरा शिव परिवार हो। शिव परिवार से भी आप फोटो से पूजा कर सकते हैं, इसलिए आप शिव परिवार की फ़ोटो ले लें। अब हम बात करेंगे पूजा में लगने वाले सामग्री के बारे में। तो इसमें जो जो सामग्री लगेगी मैं आपको एक एक करके सब दिखाऊंगी, सभी चीज़ें बताऊंगी। पहले हम दूध ले लेंगे। ये इस यह पंचामृत बना हुआ है, जिस दूध, दही, घी, शक्कर और शहद मिलाकर मैंने पहले से पंचामृत बना लिया है। आप चाहें तो अलग अलग भी स्नान करा सकते हैं, इसलिए हम पहले से ही पंचामृत बना लिए हैं। इसके बाद हम दीपक लेंगे। यह दो बाती का दीपक है, आप भी ज़रूर दो बाती का दीपक लगाएं। हरतालिका तीज में दो बाती का दीपक जलाया जाता है, इसलिए हम इसमें दीपक ले लेंगे। अष्टगंध लेंगे, चंदन लेंगे, पीले चंदन ले लें, आपके पास जो हो आप वही ले लें। महादेव को तिलक लगाने के लिए हमें चंदन चाहिए होगा। कलावा लेंगे, मौली भी कहते हैं इसे, आपके पास जो हो वो आप वही ले लें। मौली ले लें। वस्त्र रूप वस्त्र स्वरूप करने के लिए हमें कलावा की ज़रूरत पड़ेगी, तो आप कलावा ले लें। कुमकुम लेंगे, सिंदूर लेंगे, पीले सिंदूर ले लें, लाल सिंदूर ले लें, आपके पास जो हो आप वही ले लें। इसके बाद हम भांग लेंगे। अगर आपके पास ताज़े भांग हो तो आप ताज़े ले सकते हैं, मेरे पास नहीं थे तो मैंने सूखे भांग लिए हैं। यह दुकान में आपको आसानी से मिल जाएगा, महादेव की पूजा में लगती है। फिर हम कपूर लेंगे। आरती के लिए हमें कपूर की ज़रूरत पड़ेगी, तो कपूर आप ज़रूर ले लें, क्योंकि दीपक है लेकिन साथ में कपूर की भी आरती होती है। इसको जलाने के लिए हम माचिस ले लेंगे। आरती के बाद हम धूप जलाएंगे। धूप ही आप ले लें, आप जो धूप यूज करते हो वही ले लें, नहीं तो आप अगरबत्ती ले सकते हैं, आपके पास जो हो आप वही ले लें। इसके बाद हम भस्म लेंगे। महादेव को भस्म के बिना पूजा पूरी नहीं होती, इसलिए अगर आपके पास है तो नहीं आ तो आप नहीं भी ले सकते हैं। हम जनेऊ लेंगे। इसके बाद हम दो जनेऊ ले लेंगे। भगवान शंकर और गणेश भगवान को हम जनेऊ पहनाएंगे, इसके लिए हम दो जनेऊ ले लेंगे। इसमें एक सुपारी, सिक्का और हल्दी। अगर आपके पास हल्दी की गांठ हो तो आप हल्दी के गांठ ले लें, वरना आप हल्दी का पाउडर भी ले सकते हैं। इसे हम कलश में डालेंगे, चावल ले लेंगे। चावल हम थोड़े से ज़्यादा लेंगे क्योंकि हमें अष्टकमल बनाने के लिए कलश रखने के लिए अष्टकमल बनाना होगा, जिसके लिए हमें थोड़े से चावल ज़्यादा लगे होंगे। ध्यान रहे चावल टूटे ना हो। उसके बाद हम गंगा जल लेंगे। कलश बनाने के लिए हमें गंगा जल की आवश्यकता पड़ेगी, तो आप गंगा जल ज़रूर ले लें। इसके बाद हम इलायची और लौंग लेंगे। जब भोग समर्पित हो जाएगा, सभी पूजाएं हो जाती हैं, उसके बाद हम भगवान को भोग में लौंग और इलायची लगाएंगे पान के पत्ते पर रखकर। दक्षिणा आप ज़रूर ले लें क्योंकि दक्षिणा के बिना कोई भी पूजा पूरी नहीं होती। उसके बाद हम एक नारियल ले लेंगे, एक श्रीफल भी बोलते हैं। आप इसे देख लें कि यह पानी वाला हो, सूखा नारियल ना हो। सूखा नारियल पूजा में नहीं लगाता, सिर्फ हवन में लगता है। अगर पूजा में लगाना हो तो आपको पानी वाला नारियल ही लेना पड़ेगा। इसके बाद हम एक किताब लेंगे। अगर आपके पास किताब नहीं है तो आप इसे हटा सकते हैं क्योंकि कथा तो आपको मेरे चैनल पर ही मिल जाएगी। तो आप हरतालिका व्रत का अगर कथा का किताब हो तो आप किताब ले सकते हैं, नहीं है तो कोई बात नहीं, कथा तो आपको मेरे चैनल पर मिल ही जाएगी, तो आप सुनते रहेंगे कथा। इतनी सामग्री तो हमारी पूजा की हो गई। इसके अलावा आपको जो लगता हो, आपके प्रदेश में जो भी चीज़ है और आपको लगती हो वो आप ले सकते हैं। हर प्रदेश की अलग अलग ये नियम होते हैं। उसके बाद हम श्रृंगार का सामान लेंगे। माता पार्वती के लिए सोलह श्रृंगार का सामान लेंगे। इसमें हम सोलह श्रृंगार का सामान लिए हैं। इसका वीडियो आपको अलग से मिल जाएगा कि श्रृंगार में आपको क्या क्या लेना है। इसमें अगर लगाते तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाता, इसलिए आप सोलह श्रृंगार का सामान ले लें। सोलह नहीं भी ले सकते हैं तो चार पांच ले लें जो आपके पास मौजूद हो। भगवान ये नहीं कहते कि इतनी सारे सामान के साथ ही भक्ति की जाए। भक्ति करने के लिए शक्ति नहीं, श्रद्धा होनी चाहिए। उसके बाद आप फूल ले लें, आपके आसपास जो भी फूल मिलता हो आप ले लें। लाल फूल हो सके तो ज़रूर लें क्योंकि माता को लाल फूल और गणेश भगवान को भी लाल फूल ही चढ़ते हैं, तो आप लाल फूल ज़रूर लें। आपको लाल फूल मिले तो अच्छा है, नहीं तो आपके पास पास जो भी फूल मिले आप वही ले लें। माता ने तो यह व्रत जंगल में जाके किया था, तो उनको जो भी जंगल में फूल पत्ती मिली थी माता ने उन्हीं से पूजा किया था, इसलिए आपको भी जो मिले ले लें। इसमें हम आम के पत्ते लेंगे। कलश बैठाने के लिए हमें आम के पत्तों की जरूरत होगी। अगर आपको कलश मिलता है तो आप कलश में बैठाने के लिए ये ले लें, और आ, नहीं तो आप आम के पत्ते ही ले लें। उसके बाद हमें भगवान शंकर की पूजा के लिए जो भी ज़रूरत होगा, दूब ले लेंगे हम, आंकड़े के पत्ते ले लेंगे, भगवान शंकर के लिए भी दूब ले लेंगे और पान के पत्ते, बेल पत्ते। बेल पत्ते आप ज़रूर लें क्योंकि भगवान शंकर की पूजा के लिए बेल पत्ते ज़रूर चाहिए होते हैं। पाँच, दस, ग्यारह, इक्कीस, एक सौ आठ, आपकी जैसी सुविधा हो आप वैसे बेलपत्र ले सकते हैं। आप अपनी सुविधा के अनुसार बेलपत्र ले लें। कम से कम पाँच बेलपत्र तो ज़रूर चढ़ाएं, नहीं तो एक या तीन की संख्या में भी आप बेलपत्र चढ़ा सकते हैं। उसके बाद हम काले चने लेंगे। काले चने इस पूजा में बहुत ही ज़रूरी होते हैं, इसलिए आपको काले चने चढ़ाना बहुत ही ज़रूरी होता है। उसके बाद मिठाई आप यथासंभव ले लें, जो आपको पसंद हो ले लें। लड्डू गणेश भगवान के लिए ले लें, मिठाइयाँ आप अपने सुविधा के अनुसार ले सकते हैं, आपको जो भी मिठाइयाँ चाहिए वो आप ले सकते हैं। फल, इसके बाद आप फल ज़रूर लें, कम से कम तीन फल ज़रूर लें, क्योंकि यह त्रेता पूजा होती है, हरतालिका तीज की पूजा होती है, तीज का संख्या तीन की संख्या होती है, इसलिए आप कम से कम तीन फल तो आप ज़रूर ही लें, कोई भी तीन फल आप ज़रूर ले लें। इसके बाद हम बात करेंगे पूजा में लगने वाली और सामग्री के बारे में। तो आप ड्राई फ्रूट्स ले लें। ड्राई फ्रूट्स वैसे ज़रूरी नहीं होता है, लेकिन आप ड्राई फ्रूट्स रख सकते हैं। अगर आपके पति बाहर रहते हैं, दो चार छः महीना में आते हैं या उसके बाद भी, तो आप इस ड्राई फ्रूट्स को फ्रिज में स्टोर करके दो चार महीने आराम से रख सकते हैं। उसके बाद आटे से बना हुआ प्रसाद लें। तीज की पूजा में घर का आटे से बना हुआ प्रसाद बहुत ज़रूरी होता है, तो आप आटे का कोई भी प्रसाद बना सकते हैं, या तो आप मीठी पूरी बना लें या तो मालपुए बना लें, जो भी आप आटे से बना सकते हैं वो आप आटे से बना लें। इसके बाद हम एक लोटा लेंगे, इस कलश बनाने के लिए एक लोटा लेंगे और पूजा करने के लिए एक लोटा लेंगे। इसमें आपको टोटल दो लोटे की ज़रूरत होगी, इसलिए आप इसमें पूजा के लिए दो लोटे ले लें। यह सामग्री हमारे हरतालिका तीज पूजा के लिए है। इसके अलावा आपको जो भी लगे कि आप लेना चाहते हैं वो आप ले सकते हैं। हर प्रदेश की अलग अलग मान्यता होती है अलग अलग सामानों से पूजा की जाती है। तो इतनी चीज़ें अनिवार्य हैं हमारे हरतालिका पूजा के लिए। इसके बाद आपको जो भी लगे कि आप और ले सकते हैं वो आप ले सकते हैं। और नए कपड़े पहनकर ही पूजा करें। अगर नए नहीं हैं तो आप अपनी कोई भी अच्छे शुद्ध कपड़े पहन सकते हैं या फिर आप अपनी शादी का जोड़ा पहन लीजिए, क्योंकि शादी का जोड़ा हमेशा ही शुद्ध होता है। आप शादी का जोड़ा पहन के पूजा कर सकते हैं। वैसे हो सके तो कोरे ही कपड़े लें पूजा के लिए। इन सभी सामग्रियों के साथ हम माता पार्वती और भगवान शंकर से हाथ जोड़कर प्रार्थना करेंगे कि हमारी पूजा को स्वीकार करें, हमारी पूजा में रही कमियों को अनदेखा करें और हमें अखंड सौभाग्य का वरदान दें। इस तरह से आप इन सभी सामग्रियों से अपने हरतालिका तीज की पूजा को कर सकते हैं। इसके अलावा आपको जो भी लगे कि और लेना चाहिए वो आप ले सकते हैं। दान के सामान और आप बढ़ा सकते हैं। इसमें साड़ी कपड़े भी लगा सकते हैं। महादेव के लिए आप धोती ले सकते हैं, गमछा ले सकते हैं, कुछ नहीं तो आप एक रुमाल भी ले सकते हैं। इसलिए आपको जो भी लगे वो आप ले सकते हैं। राधे राधे फ्रेंड्स।